हेलो फ्रेंड्स, यदि आप sharemarket में ट्रेडिंग करते हैं और आप चाहते हैं कि आपका डेटा को आप अपने sheet पे रिकॉर्ड करें जिससे कि आपको पता लग सके कि आप कितने प्राइस पे सेल कब किए, कब परचेज किए, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना loss हुआ और live share price भी चेक कर सके अपने sheet पे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप लाइव डेटा को चेक कर सकते हैं google sheet पे। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। फ्रेंड्स, हम यहाँ पर सिर्फ कंपनी का नाम या स्टॉक नेम सेलेक्ट कर टाइप करते हैं, जैसे कि रेल रेल जैसे लिखे उससे रिलेटेड जितने कंपनियां हैं यहाँ पर आ गए। जैसे रेल विकास निगम लिमिटेड को मैंने सेलेक्ट कर लिया, उसका कोड ऑटोमेटिक आ गया, लाइव प्राइस भी आ गया, कितने पे ओपन हुआ था, कल कितने पे क्लोज हुआ था, हाई आज का क्या रहा या हमेशा का हाई क्या है तीन सौ पैंसठ डे का और बवंजा वीक का, लो कितना है, सारा कुछ डिटेल ऑटोमेटिक आ गया। कैसे बनाया गया है google sheet पे, चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स एक स्टॉक्स नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ, रेल विकास निगम। और फ्रेंड्स यहाँ पर ड्रॉप डाउन बना हुआ है जिसके कारण से यहाँ पर ऑटोमेटिक आ गया। और ये डाटा sheet टू से आ रहा है क्योंकि यहाँ पर सभी कंपनी का नेम साथ में उसका कोड टाइप किया गया है। तो यहाँ पर हमारा नेम आ गया, स्टॉक नेम। ठीक है, आप नॉर्मल टाइप कर सकते हैं यदि ड्रॉप डाउन नहीं बनाते हैं तो। उसका स्टॉक कोड, तो फ्रेंड्स स्टॉक कोड आप टाइप कर सकते हैं, नहीं तो आप फार्मूले से लेके आ सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर फार्मूला लगा लेता हूँ क्योंकि यहाँ से डेटा आ रहा है, तो वी लुकअप का फार्मूला मैं यहाँ पर यूज करता हूँ। तो यहाँ पर लगा लेता हूँ बराबर। पहले मैं इफ़ का जो है एरर का कोड लगा लेता हूँ, if error, if error bracket start V lookup, जो कि हम excel में भी लगाते हैं, वी लुकअप ब्रैकेट स्टार्ट, और इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ इस नेम को, कॉमा, जहां से फ्रेंड्स डाटा आएगा उस टेबल का मैं एक डेटा नेम दे रखा हूं जिसका नाम है data table range, comma two comma zero bracket close comma inverted comma start close और ब्रैकेट क्लोज। सेम excel जैसा फार्मूला है। तो आर वी एन एल आ गया। यही करता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक आ गया एस बी आई। ठीक है, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ रेल विकास निगम। ठीक है, तो आ गया। अब फ्रेंड्स हमें लाइव प्राइस चेक करना है कि अभी इस स्टॉक का लाइव प्राइस कितना चल रहा है। वैसे तो फ्रेंड्स आप ऐप वगैरह में भी चेक कर लेते हैं, लेकिन आप अपने हिसाब से, अपने ज़रूरत के हिसाब से आप यहाँ पर डेटा को एनालाइज कर सकते हैं, उसको रिकॉर्ड को रख सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से कि कैसे रखना है कैसे नहीं रखना है। तो हम यहाँ पर रख लेते हैं लाइव प्राइस क्या है, उसके लिए हम फार्मूला लगाते हैं बराबर if error हम पहले लगा लेते हैं जिसे ब्लैंक आए, If error bracket start. अब google finance का फ्रेंड्स यहाँ पर फार्मूला लगेगा, तो मैं यहाँ टाइप करता हूँ गूगल, गूगल देखिए google finance आ गया नीचे, सेलेक्ट कर लिया मैं google finance. उसके बाद मैं डबल कोट स्टार्ट करता हूँ और हमें डाटा कहाँ से लेके आना है, एनएसई से या बीएसई से, तो मुझे एनएसई से लेके आना है, एनएसई और double quote close and B two, क्योंकि हमें कोड जो स्टॉक कोड है उसके हिसाब से डेटा आएगा, तो स्टॉक कोड को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट और यहाँ पर प्राइस टाइप कर देता हूँ, inverted comma close and bracket close comma blank sheet के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा डबल बार स्टार्ट करेंगे और ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो भी लाइव प्राइस अभी है शेयर का वो यहाँ पर आ चुका है। और फ्रेंड्स ये थोड़े थोड़े देर में ऑटोमेटिक अपडेट भी होता रहता है, तो आपको करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, फार्मूले में कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब फ्रेंड्स आज चेक करना है, इसमें हम लगाएंगे ओपन प्राइस कि आज ये कितने प्राइस पर ओपन हुआ था, ठीक है। तो उसके लिए हम फार्मूला लगाएंगे सेम, बस थोड़ा सा फ़र्क होगा। या फिर हम चाहें तो ये जो है लाइव प्राइस वाले फार्मूले को ही हम कंट्रोल सेलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लें, एस्केप प्रेस करें और इसमें जाकर कंट्रोल we कर दें, तो देखिए इसमें लाइव प्राइस आ गया। लेकिन फ्रेंड्स इसमें प्राइस के जगह पे हम यूज कर लेंगे प्राइस ओपन और एंटर कर देंगे, तो यहाँ पर आ गया जो आज प्राइस ओपन हुआ था छः सौ चौंतीस रुपये पंचानवे पैसे से। और इसको हम यहाँ से सेंटर वगैरह कर लेंगे। तो इस तरह से भी फॉर्मूले को लगा सकते हैं। और प्राइस क्लोज, पिछला जो कल प्राइस कितने पे क्लोज हुआ था उसके फार्मूला बस हमें सिंपल सेम फार्मूला रहेगा, बस इसी में कंट्रोल we कर देते हैं और कुछ नहीं करना है, क्लोज कर देना है, कंट्रोल we से कर देते हैं। और जहाँ पर प्राइस है फ्रेंड्स उसके जगह पर हम यूज कर लेंगे क्लोज यस्टरडे, यस्ट ओके, और एंटर कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर आ गया कल जितने पे क्लोज हुआ था। इसको भी हम सेंटर कर लेते हैं, बोल्ड, और साइज को बड़ा कर लेते हैं। इसी तरह से फ्रेंड्स हाई में बस प्राइस के जगह पे कंट्रोल we कर लेते हैं जो हम पहले कॉपी किए थे, और जहाँ प्राइस है वहाँ पर हम हाई कर लेते हैं और एंटर। तो हाई प्राइस जो भी है यहाँ पर आ गया। लो प्राइस में हम सिर्फ लो यूज करेंगे, कंट्रोल we से पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम लो टाइप कर देते हैं। तो फ्रेंड्स इन सब फार्मूले में सिर्फ फार्मूले सब इक्वल ही है, सिर्फ चेंज हुआ है तो यहाँ पर लो हाई क्लोज वगैरह बाकी सेम है। और फ्रेंड्स नेक्स्ट फार्मूला है कि आज ये प्रॉफिट में है कि loss में है। चलिए यहाँ पर फार्मूला लगाते हैं, बराबर if bracket start C two मतलब लाइव प्राइस, ठीक है, greater than E two comma inverted comma gain Inverted comma close comma inverted comma start and फिर loss, inverted comma close and bracket close. इससे फ्रेंड्स ये पता लग जाएगा कि आज प्रॉफिट में है कि loss में है, मतलब कि गेन में है कि loss में है। तो आज ये शेयर प्रॉफिट में है, गेन में है, ठीक है, क्योंकि नौ रुपये पे स्टार्ट हुआ था छः सौ नौ पे और अभी लाइव चल रहा है छः सौ अट्ठाईस रुपये, तो गेन में है। अब ये कितने रुपए गेन में है तो चलिए यहाँ पर निकालते हैं। ये तो हुआ कि loss या फिर गेन शो करेगा, पर ये कितने रुपए में फ़र्क है तो उसके लिए फार्मूला लगाएंगे बराबर C two minus E two और एंटर। तो बीस रुपये प्रॉफिट में है। अब ये कितना परसेंट प्रॉफिट में है, परसेंटेज में चेक करना है, तो उसके लिए फार्मूला लगाएंगे equal to I two into one hundred divide open price divide one hundred enter. तो यहाँ पे जो प्रॉफिट है three point one seven percent profit में है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने शेयर के प्राइस, लाइव प्राइस वगैरह चेक कर सकते हैं sheet के ऊपर। अब हमें ये देखना है कि जो हमने शेयर परचेज किया था वो प्रॉफिट में है कि loss में है और कितने रुपए में परचेज किया था। तो इसके लिए हम चलिए नेक्स्ट कॉलम यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं और उसमें फार्मूला लगाते हैं। अब फ्रेंड्स हमने यहाँ पर तीन कॉलम ऐड कर लिए हैं, बाय प्राइस, क्वांटिटी और प्रॉफिट में है कि loss में है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ पाँच सौ चालीस रुपये पे हमने परचेज किया था, ठीक है। क्वांटिटी हमने परचेज किया था twenty piece, twenty, twenty share, और प्रॉफिट में है कि loss में है उसके लिए हम फार्मूले का यूज करेंगे equal bracket start C two live price minus buy price bracket close into quantity और एंटर। तो फ्रेंड्स टोटल हम यहाँ पर सतारह सौ इक्यानवे रुपये प्रॉफिट में हैं। यदि loss में होते तो ये माइनस में हो जाता। मान लीजिए कि हम सात सौ में बाय किए थे तो देखिए यहाँ पर माइनस शो कर रहा है। यदि हम पाँच सौ में परचेज किए थे तो यहाँ पर पच्चीस सौ इक्यानवे रुपये प्रॉफिट में आ रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स और भी बहुत सारे फंक्शंस को ऐड करके अपने ज़रूरत के हिसाब से अपना डेटा को मैनेज कर सकते हैं। यदि आप ट्रेडिंग वगैरह करते हैं या शेयर वगैरह में इन्वेस्ट करते हैं तो यह sheet आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा यदि आप इसे यूज करते हैं तो। और भी फ्रेंड्स बताइए कि आपको इस sheet में और क्या कुछ फीचर चाहिए, नेक्स्ट वीडियो में जरूर मैं उसे मेंशन करूंगा। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।